Hello everyone, let's start the class. आज की इस क्लास में हम आगे पढ़ेंगे IDIOM N PHRASES. और अभी जो हरियाणा का एग्ज़ाम हुआ है उसमें से 10 में से 9 क्वेश्चंस वीडियोस में करवाए हुए हैं, यूट्यूब पे डाल रखे हैं वीडियोस, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वही सब आ रहा है जो कि करवाया हुआ है। और आज हम आगे IDIOM N PHRASES को कवर कर रहे हैं। Let's start the topic, a fair crack of the hip. देखते हैं इसका क्या मतलब है। A fair crack of the hip का, देखो हिप का मतलब चाबुक होता है। हिप का मतलब क्या होता है? चाबुक। और फेयर का मतलब होता है सही। तो कहते हैं ना चाबुक सही जगह पे लगाया या मारा। देखो अगर यहाँ पे लिखते हैं a fair crack of the hip, तो इसका मतलब क्या बनेगा? इसका ये मतलब है कि देखो यहाँ पर आप देख सकते हो चाबुक दिखाया हुआ है, देखो चाबुक दिखा रखे है। अब fair crack of the hip का क्या मतलब है कि सही एक्शन लेना या सही समय, किसी चीज का ना ये सही समय आया है ये, इसको बोलते हैं fair crack of the hip, कि बिल्कुल राइट टाइम है ये इस काम को करने का। नेक्स्ट है to hold something in leash. देखो लीश का मतलब होता है पट्टा। लीश शब्द का मतलब क्या होता है? पट्टा। जो कुत्ते के गले में पट्टा डलता है उसको बोलते हैं लीश है ये। और होल्ड समथिंग इन लीश का मतलब कि किसी को अपने पट्टे डाल दिया, यानी कि इसको अपने काबू में कर लिया। देखो अगर मैं यहाँ लिखता हूँ to, to hold something in leash, बिल्कुल इजी ईडियम है ये। देखो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये आदमी ने क्या कर रखा है, कुत्ते को पट्टा डाला हुआ है, यानी कि इसको काबू कर रखा है। तो किसी चीज को काबू में कर लेना, किसी पे कंट्रोल कर लेना, is to hold something in leash. Next हमारा है to wrangle over ass shadow. देखो रेंगल का मतलब होता है झगड़ा करना। रेंगल शब्द का मतलब क्या है? झगड़ा करना होता है रेंगल का मतलब। अब एस की शेडो पे झगड़ा करना, अब गधे की शेडो यानी कि बिना किसी बात के झगड़ा करना, यानी कि छोटी मोटी बातों पे झगड़ा करना। तो क्या लिखे, to, to quarrel over trifles. Trifles का मतलब होता है छोटी मोटी बातें। तो अगर हम छोटी मोटी बातों पे झगड़ा करते हैं इसको बोलते हैं to wrangle over ass shadow. Next है to play fast and loose. देखो टू प्ले फास्ट का मतलब होता है तेजी से खेलना, एंड लूज और फिर हार जाना। कई लोग क्या करते हैं, हमें पहली बार मिलते हैं तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़े बड़े वादे करते हैं, लेकिन उनको निभा नहीं पाते, बाद में लूज कर जाते हैं। टू प्ले फास्ट का मतलब है जल्दी जल्दी विश्वास बनाना, लेकिन उसको मेंटेन ना कर पाना, इसलिए लोगों का विश्वास खत्म हो जाता है बाद में। इसको क्या लिखा है, to hurt somebody's feeling to play tricks. भी अपना कई बार हम बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं, बाद में विश्वास ना बनाए रखना, इसको बोलते हैं to play fast and loose.
ऑल एगोग, देखो एगोग को याद रखना है ए जी ओ जी, तो ये गाना बन गया ए जी ओ जी, लो जी सुनो जी मैं हूँ मनमोजी। जो मनमोजी होता है, जो अपनी मतलब के एक्साइटमेंट में रहता है, अपनी ही खुशी में रहता है, अपनी एंजॉयमेंट में रहता है, उसको बोलते हैं ये to be, he is always, he is all agog, यानी कि वो क्या है, एक्साइटमेंट से भरा हुआ है, तो रेस्टलेस लिखे इसलिए यहाँ पे। नेक्स्ट है to give up the ghost. देखो घोस्ट का मतलब होता है भूत। अब भूत सामने आ जाएगा तो आदमी क्या करेगा, गिव अप कर देगा, हार मान लेगा, तो मर जाना is to give up the ghost. Next है टू स्नैप वंस फिंगर्स। देखो टू स्नैप वंस फिंगर का मतलब समझते हैं क्या है। देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ टू स्नैप वंस फिंगर्स। देखो यहाँ पे आप इस हाथ को देखो, जैसे ये चुटकी बज रही है, इसको बोलते हैं स्नैप करना, ठीक है ना। या इसको आप ध्यान को भी कह सकते हो, इसको आप कनेक्ट कर सकते हो ध्यान से। जैसे मेडिटेशन करते हैं तो अपन उंगलियाँ जोड़ के बैठते हैं, है ना, तो इसको भी याद सकते हो। तो जब ध्यान कब कौन करेगा, जब कोई चिंतित होगा। तो टू स्नैप वंस फिंगर्स का मतलब चिंता में होना। देखो क्या लिखा है, टू बी एंक्शियस। नेक्स्ट है a pipe dream. Pipe dream का मतलब होता है इम्प्रैक्टिकल प्लान, जो वास्तव में किया नहीं जा सकता, मतलब कि एक ऐसा ड्रीम जो पाइप में ही रह जाएगा, रियल ग्राउंड पे नहीं आ पाएगा, ऐसे समझ सकते हो। To stand to one's guns, देखो वंस गन्स का मतलब है अपनी कठिनाइयाँ, अपनी कठिनाइयों का स्टैंड करना, यानी कि सामना करना। जब हम जीवन में अपने लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं, हार्डशिप्स हैं, उनको सामना करते हैं, इसको बोलते हैं to stand to one's guns. Next है टू लूज वंस हेड। देखो हेड का मतलब दिमाग होता है, लूज का मतलब खो देना, तो दिमाग खराब हो जाना, यानी कि कंफ्यूज हो जाना या ज्यादा ही एक्साइटेड हो जाना, is to lose one's head. Next है by the skin of one's teeth. तो इसका मतलब होता है बाल बाल बचना। इसका मतलब क्या होता है, by the skin of one's teeth का मतलब होता है बाल बाल बचना। जैसे मान लेते हैं कि कोई यहाँ पे कोई सही पिक्चर देखने बनती है तो कोई पिक्चर नहीं बन रही, बिल्कुल जैसे कोई एक्सीडेंट होते होते बच गया तो अपन क्या बोलेंगे, by the skin of his teeth, ऐसे लिखेंगे, मीन्स बाल बच गया वो। नेक्स्ट हमारा देखते हैं टू थ्रो वंस ग्लव। देखो ग्लव क्या होता है, दस्ताना बोलते हैं ना, दस्ताना बोलते हैं। टू थ्रो वंस ग्लव का मतलब क्या होता है, किसी को चैलेंज देना। जैसे आप मान लो कि आपने दस्ताना डाल रखा है, देखो ये आपको दिखा रखा है, ये दस्ताना है। अब आप इसको उतार के फेंक देते हो, यानी कि आप सामने वाले को चैलेंज दे रहे हो कि भी ये उठाकर दिखा। तो इससे आप समझ सकते हो टू थ्रो वंस ग्लव का मतलब होता है किसी को चैलेंज देना।
नेक्स्ट है टू बी इन एबेयंस। देखो एबे वर्ड का मतलब होता है टालना, एबे शब्द का मतलब टालना होता है, और एबेयंस का मतलब क्या होता है? टाल मटोल। एबेयंस का मतलब क्या होता है? टाल मटोल, यानी कि जब कोई काम की टाल मटोल करते हैं इसको बोलते हैं सस्पेंस में होना, ठीक है ना, टाल मटोल करना, सस्पेंस में होना। नेक्स्ट है a chip of the old block. देखो चिप का मतलब टुकड़ा होता है, ओल्ड ब्लॉक का मतलब कि कोई चीज है पुरानी उसी का टुकड़ा, तो यानी कि कहते हैं ना जैसा बाप वैसा बेटा, ठीक है ना, जैसा मतलब कि पूर्वज होंगे वैसे ही आगे की पीढ़ियां होंगी, इसी को बोलते हैं a chip of the same old block. Characteristics of one's own ancestor, भी किसी में अपने ही, अ, उनके गुण है, पूर्वजों के गुण है, इसको बोलते हैं वो अपने ही पूर्वजों का खून है, he is the chip of the old same old block, ऐसा लिखेंगे। अब देखो स्टार्टिंग से देखते हैं उनसे, पहले a fair crack of the whip, यानी कि सही चाबुक, यानी कि सही समय। To hold something in leash, किसी को काबू में रखना। To wrangle over an ass shadow, छोटी मोटी बातों झगड़ा करना। To play fast and loose, तरकीबें लड़ाना और बाद में अपना विश्वास खो देना। ऑल एगोग, एक्साइटमेंट से भरा हुआ। To give up the ghost, मर जाना। टू स्नैप वंस फिंगर्स, चिंतित होना। A pipe dream, impractical plan. To stand to one's guns, अपनी कठिनाइयों का सामना करना। टू लूज वंस हेड, दिमाग खराब हो जाना। By the skin of one's teeth, बाल बाल बचना। To throw one's glove, challenge देना। To be in in abeyance, suspense में होना। A chip of the same old block means जैसा बाप वैसा बेटा। ओके, आई थिंक यहाँ तक समझ आ गया होगा। आगे हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.